Friends, welcome back to my channel. तो आज की वीडियो में हम यहाँ पे वन पीस बनाने वाले हैं। तो इसके लिए मैंने जो ऊपर के पार्ट के लिए जो फैब्रिक लिया है, ये वाला एक मीटर है, सॉरी ये डेढ़ मीटर फैब्रिक लिया है मैंने। और यहाँ पे जो रेड कलर का नीचे का घेर के लिए जो लिया है मैंने सिक्स सिक्स मीटर लिया है, क्योंकि अंदर का क्रेप भी मैंने सिक्स मीटर ही लिया है। तो ये डेढ़ मीटर फैब्रिक लिया है। अब हम इसको इस तरह से डबल फोल्ड किया है और एक फोल्ड करके ये फोर फोल्ड हो जाएगा। यहाँ पे एनिमल मूवी का जो रश्मिका ने पहना हुआ रेड ड्रेस था, तो उसी तरह का ये बनाने का हमने ट्राई किया है। मेरे क्लाइंट को उस तरह का ड्रेस चाहिए था, तो हमने रेड कलर में फैब्रिक लेके इसको बनाया है। यहाँ पे हमने कमर तक का जो मेजरमेंट है वो सिक्सटीन है, उसमें एक इंच मिला के हम सेवनटीन पे मार्क करेंगे। उसके बाद हम ऊपर से शोल्डर का मेजरमेंट डालेंगे। तो शोल्डर जो है उसका हाफ हमें लेना है, तो यहाँ पे 8.5 यहाँ पे आ जाता है। तो यहाँ पे शोल्डर लाइन जहाँ पे ख़त्म हो गई है वहाँ से हम आर्म होल डालेंगे। तो आर्म होल हम 8 इंच पे रखेंगे। जितना हमने शोल्डर का हाफ लिया था उससे आधा इंच कम लेना है, यानी कि मैंने ऊपर साढ़े आठ लिया था तो यहाँ पे 8 इंच ले लूँगी मैं। तो इस तरह से ये फैब्रिक जो है वो हेवी वाला है तो थोड़ा चौक प्रॉब्लम कर रहा है। तो यहाँ पे शोल्डर डाउन के लिए मैंने आधा इंच का मार्क किया है और नेक जो है वो नेक यहाँ पे मैंने 3.5 पे रखा है। तो यहाँ पे जो साइज़ जो है वो 42 44 साइज़ का है, तो इसीलिए ये मेजरमेंट फुल हेवी साइज़ वाला है। आप आपके साइज़ के हिसाब से कर सकते हो। अब हम चेस्ट का मेजरमेंट डालेंगे। तो यहाँ पे जो चेस्ट जो है वो 42 है, तो इसीलिए मैंने 11 पे मार्क किया है फोर्थ पार्ट, और उसके आगे हम 2 इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन रखेंगे। तो ये टोटल 13 इंच पे हो गया है। तो सेम हम नीचे भी 13 इंच पे मार्क करेंगे और ये वाली लाइन जो है वो सीधा यहाँ पे ज्वाइन करने वाले हैं। अब यहाँ से हम आर्म होल का शेप दे देंगे। तो इस तरह से हमें आर्म होल लेना है। यहाँ पे लगभग हमें डेढ़ से पौने दो इंच का मार्क करेंगे हम, और अब अंदर हम यहाँ पे आधा इंच का मार्क कर लेते हैं और ऊपर शोल्डर में ये लाइन सीधा इस तरह से ड्रॉ करेंगे।
तो यहाँ पे अंदर वाला आर्म होल हमें शेप देना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे सवा इंच का है और यहाँ पे दो इंच का आ रहा है। तो यहाँ पे नेक हमने 3.5 का उसका विड्थ रखा था और अब डीप के लिए मैंने यहाँ पे फ्रंट का 6.5 है और बैक में यहाँ पे मैंने थ्री इंच का ही नेक रखा है। तो इस तरह से हल्का सा मैंने ड्रॉ किया है यहाँ पे। अब हम इसको कट करके निकालने वाले हैं। तो बाहर के आर्म होल से हम पहले कट करके निकाल देते हैं। तो इस तरह से हमें पहले बाहर के आर्म होल से हम कट करेंगे। तो यहाँ पे हमारा दोनों पार्ट एक एक साथ कट हो जाएगा क्योंकि हमने फोर फोल्ड करके रखा था। तो इस तरह से हमारे फ्रंट और बैक दोनों हमारे पार्ट रेडी हो गए हैं। अब फ्रंट वाले पार्ट पे हमें अंदर वाला आर्म होल है जो उसको हम कट करके निकाल देंगे। अब हमें ये दोनों पार्ट अस्तर के ऊपर रख के हम इसको कट करके निकालेंगे। तो दोनों पार्ट हमें बैक जो पार्ट है और फ्रंट जो पार्ट है बराबर से हम रखेंगे तो ये पैक वाला साइड, पैक वाले साइड्स पे आना चाहिए। तो इस तरह से ये दोनों पार्ट रेडी हो गए हैं। अब हम स्लीव्स कट करेंगे। तो स्लीव्स कट करने के लिए यहाँ पे मैंने फोर फोल्ड करके फैब्रिक रखा है। तो ये जो फैब्रिक है वो जॉर्जेट वाला फैब्रिक है। तो यहाँ पे मैंने हाइट जो है स्लीव्स की ट्वेंटी थ्री है और उसमें हमें पाँच इंच एक्स्ट्रा लेना है क्योंकि सामने हाथ के हमारे जहाँ ये जहाँ पे हम वॉच पहनते हैं वहाँ पे चुन्नटें आने वाली है। तो इसकी वजह से यहाँ पे five to six inch extra हमें लेना है। तो यहाँ पे मैंने थर्टी इंच तक मैंने रखा है स्लीव्स की हाइट। तो यहाँ पे हम थर्टी इंच पे मार्क करेंगे। अब हम यहाँ से नीचे थ्री इंच का एक मार्क करेंगे। तो जहाँ पे हमने थर्टी का मार्क किया था वहाँ से हम नीचे एक लाइन ड्रॉ की है और वो पूरा इस तरह से ज्वाइन करना है। तो आप देख सकते हो इसकी विड्थ भी मैंने एलेवन इंच ही आ रही है। जितनी हमारी चेस्ट की आती है उतना ही हमें यहाँ पे लेना होता है। अब इस तरह से मैंने थ्री इंच का मार्क किया, उसके बाद वो लाइन पे मैंने सेम थ्री लाइन लगानी है हमें। और यहाँ पे जितना हमारा राउंड आता है स्लीव्स का, यानी कि घेरा आता है, तो यहाँ पे जो घेरा है वो सेवन पॉइंट फाइव है। तो उसमें डेढ़ इंच मिला, sorry eight point five, seven point five ही है, उसमें डेढ़ इंच मिला के हम नाइन इंच पे मार्क किए हैं। तो अब हम यहाँ पे नीचे जो है हमारा राउंड जितना है उसमें डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रख के हम मार्क करेंगे।
तो उसके बाद यहाँ से लेके हम ऊपर तक पूरा लाइन ड्रॉ करेंगे। तो आप देख सकते हो इस तरह से हम इसको मार्क करके अभी हम इसको कट करके निकाल देंगे। अब यहाँ पे स्लीव्स को ओपन करना है और फिर अंदर वाला आर्म होल यहाँ पे कट करके निकालना है। तो ये हमारे दो स्लीव्स बराबर बन जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने जो फैब्रिक लिया है वो फाइव मीटर लिया है, क्योंकि मैंने टोटल सिक्स मीटर फैब्रिक लाया था, उसमें से एक मीटर का मैंने स्लीव्स कट कर दिया है और अभी ये फाइव मीटर है। तो इस तरह से इसकी फोर फोल्ड करके मैंने रख दिया है। तो आप देख सकते हो इसकी चार फोल्ड है। अब हम इसको नीचे के घेरे में इसको कट करने वाले हैं। तो यहाँ पे एक कॉर्नर से जहाँ पे हमारा फोल्ड है, यानी कि ऑन फोल्ड साइड से हम मार्क करेंगे और यहाँ पे राउंड शेप में हम इसको मार्क कर लेते हैं। तो यहाँ पे जितना अपना कमर का राउंड है उसमें टू प्लस करके जितना आता है उसको हमें चार से डिवाइडिंग करना है और फिर जो मार्किंग आ जाएगा आपको वहाँ पे राउंड में मार्क करना है। तो यहाँ पे यहाँ पे मैंने सेवन इंच पे कर दिया है। तो आप, आपके हिसाब से आप कर सकते हो जितना, बस आपको याद रखना है जितना अपना कमर का घेर है उसमें आपको दो इंच एक्स्ट्रा लेना है और फिर उसको फोर से डिवाइडिंग करना है। तो इसी तरह से हम पूरी लाइन सेवन पे मार्क करेंगे और ये राउंड शेप हमें देना है। अब हमें नीचे हाइट इसकी लेनी है। तो हाइट जितनी अपनी पूरी हाइट है, अब यहाँ पे जो पूरा हाइट जो है ड्रेस का वो 53 इंच है, उसमें से मैंने 60 इंच माइनस कर दिया है। 60 इंच माइनस करने के बाद यहाँ पे आ जाता है 38। तो 38 हमें यहाँ पे लेना है। तो यहाँ पे पूरा हाइट जो है पूरा यहाँ पे बैठ रहा है, तो इसीलिए मैंने पूरा 38 पे मार्क किया है। अब इसको हम पूरा राउंड शेप में हम इसको ड्रॉ करेंगे और फिर इसको कट करके निकाल देंगे। तो इस तरह से, तो यहाँ पे आपको याद रखना है जहाँ पे हमने कमर का मार्क डाला था वहाँ से नीचे का घेर की हाइट हमें रखनी है। तो जितनी हाइट है उसमें से हमने ऊपर का कमर का पार्ट जो कट किया है वो माइनस करना है। तो यहाँ पे मेरा थर्टी एट आ रहा है, तो थर्टी एट पे मैंने मार्क कर दिया है और इस तरह से हम पूरा राउंड शेप दे के इसको कट करके निकालेंगे।
तो यहाँ पे इस तरह से पूरा हाफ सर्कल वाला राउंड हो गया है। तो इसके दो पार्ट हो गए हैं, यानी कि ये फुल सर्कुलर वाला लहंगा बन, सॉरी, वन पीस बनने वाला है। अब हम ये नीचे वाला जो हमने घेर कट किया है उसके लिए लाइनिंग भी हम सेम कट करेंगे इस तरह से ही। बस हमें लाइनिंग की हाइट जो है वो थ्री इंच कम रखनी है। तो इस तरह से हम ऊपर वाले पार्ट पे नीचे वाला पार्ट इस तरह से ज्वाइन करने वाले हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने लाइनिंग भी सेम कट करके लिया है और अस्तर और लाइनिंग यहाँ पे इस तरह से जॉइंट करके ले लिया है। अभी जॉइंट करना मतलब क्या किया मैंने, बस कमर के यहाँ से मैंने अस्तर और फैब्रिक को जॉइंट किया है और यहाँ पे नीचे से आप देख सकते हो तीन इंच का गैप मैंने रखा है, तो ये लाइनिंग अंदर का थोड़ा कम है और यहाँ पे जॉइंट करके मैंने लिया है। तो इस तरह से कमर के यहाँ पे हमने सिलाई लगाई है। अब हम ऊपर वाले पार्ट पे हम स्टिचिंग करेंगे। तो यहाँ पे फ्रंट वाला जो पार्ट है उसको हम इस तरह से अब हम स्टिचिंग करके ले लेते हैं। यहाँ पे मैंने कैनवस पेपर को इस तरह से कट करके ले लिया है। अब हम इस, इसको इस तरह से सेट करेंगे। तो पहले हमें फैब्रिक रखना है, उसके ऊपर अस्तर इस तरह से रखना है और फिर हमारा कैनवस रखना है। तो यहाँ पे मैंने 3.5 विड्थ का और 6 इंच हाइट का यहाँ पे मैंने नेक रखा है। तो इस तरह से हम हम इसको स्टिच करके ले लेते हैं। अब स्टिचिंग होने के बाद इसको कट करके अंदर की तरफ से इस तरह से फोल्ड किया है। तो ये हमारा फ्रंट वाला भी पार्ट रेडी हो गया है और सेम मैंने बैक वाला भी कर दिया है। बैक वाले पे नेक मेरा कम रखा है मैंने। तो इस तरह से हमारा बैक और फ्रंट तैयार हो गया है। अब हमें शोल्डर जॉइन करना है। तो शोल्डर जॉइन करने के लिए यहाँ पे हम इस तरह से फ्रंट वाले पार्ट पे बैक वाला पार्ट हमें यहाँ पे रखना है और इस तरह से इसको जॉइन करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बिल्कुल इनविजिबल यहाँ पे इनविजिबल स्टिच रहेगी। तो इस तरह से हम जॉइन करेंगे। तो यहाँ पे हमें स्टिच लगाना है। तो इस तरह से यहाँ पे हम सिलाई लगा कर ले लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने सिलाई लगा कर ले ली है, आप देख सकते हो। इस तरह से सिलाई होने के बाद ये दिख रहा है। तो ये हमारा बैक और फ्रंट रेडी हो गया है। और अब हम इसको साइड से पूरा स्टिच करके ले लेते हैं और फिर हम इसमें स्लीव जॉइन करेंगे। तो इस तरह से अब हम इसको पूरा साइड से अस्तर और फैब्रिक जॉइन करके ले लेंगे। अब हमें स्लीव जॉइन करनी है, पर स्लीव जॉइन करने से पहले हम स्लीव्स में हम नीचे बॉर्डर लगाने वाले हैं। तो बॉर्डर इस तरह से लगाएंगे। जो हमारा जो ऊपर वाला पार्ट था उसका मैंने यहाँ पे फाइव इंच का एक बॉर्डर कट करके लिया है। अब हम इसको इस तरह से लगाएंगे।
तो यहाँ पे ये स्लीव्स रेडी हो गई है। अब हमें स्लीव्स ऊपर के पार्ट पे ज्वाइन करनी है। तो इस तरह से अब स्लीव्स हम फ्रंट वाली स्लीव, सॉरी राइट वाली स्लीव्स राइट की यहाँ पे ज्वाइन करेंगे। तो यहाँ पे पूरा ओपन करके हमें रखना है और फिर इसको स्लीव्स शोल्डर से ज्वाइन करनी है। तो इसी तरह से दोनों तरफ की स्लीव्स हमने ज्वाइन करके ले ली है। अब हमें नीचे का घेरा ज्वाइन करना है। तो यहाँ पे हमने जो दो घेरे हमारे हो गए हैं, तो इस तरह से अब हम घेरा ज्वाइन करेंगे। तो आप देख सकते हो अस्तर और फैब्रिक मैंने दोनों ज्वाइन करके ले लिए है इसमें घेरे में। तो नीचे की तरफ इस तरह से अब हम इसके ऊपर हमारा ये फ्रंट वाला पार्ट रखेंगे और यहाँ से हम स्टिच करके ले लेंगे। तो इसी तरह से हमारे दोनों पार्ट, फ्रंट वाला और बैक वाला, दोनों हम स्टिच करके ले लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट जॉइन करके हो गया है। अब इसको अंदर की तरफ से हम फिटिंग लगाएंगे। तो फिटिंग के लिए डेढ़ डेढ़ इंच साइड से छोड़ना है और फिर हमें स्टिच करना है। तो यहाँ पे ये पूरा स्टिच करके हो गया है। तो नीचे की तरफ मैंने बस पीको करके ले लिया है, अंदर वाला अस्तर को भी और मेन फैब्रिक को भी। तो इस तरह से ये पूरा वन पीस हमारा रेडी हो गया है। आप देख सकते हो कितना सुंदर लग रहा है ये। आप चाहे तो इसको पीछे नॉट लगा सकते हो। तो इस तरह से ये पूरा रेडी हो गया है। बहुत ही सुंदर और यूनिक ऐसा ये वन पीस हो गया है। तो पहनने के बाद भी इसका आप एक बार लुक देख लो। और आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना है। और अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे अब भी सब्सक्राइब करो। Thank you.